बिहार में ठंड का प्रकोप ऐसा है कि इसका असर जन जीवन पर ही नहीं बलकि यात्रा पर भी दिख रहा है रेल परिचालन तो बातित हैं ही हवाई सफर भी बहुत परिशानी से हो पा रही है ऐसे में बिहार में अब लोग परिशान हो रहे हैं इसके साथ ही रेलवे स्टेशनों पर 10-10-12-12 घंटे इंतजार करने के बाद भी ट्रेनों के दर्शन नहीं हो रहे हैं क्या कह रहे हैं लोग और किस प्रकार लोगों को परिशानी हो रही है हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं इसके साथ ही यभी बताएंगे कि कौन कौन से ट्रेने देर से चल रही है और कितनी लेट से चल रही है यदि आप बिहार से तालूप रखते हैं तो इस खबर पर बने रहें। दरजल घने को होने के कारण भागलपूर रूट की ट्रेने देरी से चल रही है। बीते सोंबार को ये ट्रेन रात के 12 बजे के बाद भागलपूर पहुँची थी। भागलपूर पहुचने का समय सुबह 8 बज कर 15 मिनट पर निवधारी थे। इसी प्रकार प्रमपुत्र मेल 10 घंटे की देरी से चल रही है। इसके साथ ही अगर बात करें गरीबरत की तो डा रात के 12 बज कर 5 मिनट पर खुली जबकि इसके वहां से खुलने का समय शाम 7 बज कर 15 मिनट पर निधारी था। ये ट्रेन भी भागलपूर में रात के 3 बजे के बाद पहुची। बतादें कि प्रयागराज में माग मेला को देखते हुए मत रेलवे ने विंध्याचल स्ट के कारण अधिक्तम और नियुंतन तापमान में गिरावट दर्ज की गई। सबसे खास बात ये कि बेहार में ठंड का प्रवोग जो है या तयार्थ पर दिख रहा है और इसी कारण ट्रेन के चक्के भी रुख से गए हैं जिस कारण लोगों को काफी परेशानी हो रही है। यदि हम यात्रियों की परेशानी की बात कर लेते हैं तो पटना जंक्शन पर ही नहीं। बिहार के तमाम स्टेशनों पर आपको रात के या दिन के हैं। इसे भी समय यात्री परेशान दिख जाएंगे और ये बताते हुए दिख जाएंगे कि 10 से 12 घंटे से वो ट्रेनों क का इंतजार कर रहे हैं लेकिन ट्रेन नहीं मिल पा रही है। ऐसे में समय तो जाहीं रहा है लोग अगर समय पर जी सस्थान पर पहुंचना चाहते हैं वहां भी नहीं पहुंच पा रहे हैं। बने रहें लाइफ सिटीज के साथ। यदि अब तक आपने हमारे चनल को सब्स कर लीजिए।